Let's see another adjustments, cash in transit. अब ये क्या चीज़ आ गई जी, कैश इन ट्रांजिट। आपने एक दूसरे को बेचा है माल, तो बाद में पेमेंट भी तो सेटल करनी है ना, रिसीवेबल को आपने पैसे लेने हैं, पेएबल को पैसे, पेएबल ने पैसे देने हैं। तो ऐसे भी होता है समटाइम कि एक कंपनी ने अपनी पेमेंट के वक्त चेक इशू कर दिया और वो भेज दिया है, लेट्स से पेरेंट्स के पास वो चेक आना है लेकिन आया नहीं, तो जिसने भेजा है उसने तो अपना पेएबल ख़त्म कर लिया, अकाउंट्स पेएबल को डेबिट करके कैश को क्रेडिट कर दिया, लेकिन चूंकि ये अभी उसके पास पहुंचा नहीं है तो होल्डिंग कंपनी की बुक्स में अभी रिसीट रिकॉर्ड नहीं हुई। तो देखें, होल्डिंग कंपनी की बुक्स में आपका रिसीवेबल स्टैंड कर रहा है, जबकि सब्सिडी की बुक्स में पेएबल ख़त्म हो गया है। तो ये तो कैंसिल आउट नहीं होगा, रिसीवेबल पेएबल कैंसिल नहीं होगा। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, एडजस्टमेंट डालनी पड़ती है कि कैश इन ट्रांजिट जो है उसकी एक एडजस्टमेंट डालें। और इसी तरह स्टॉक के बारे में है कि अगर आपने सेल्स की है तो आपने तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को डेबिट करके इन्वेंट्री क्रेडिट कर दी, लेकिन जब वो उसके पास पहुंचेगा तो वो उसको परचेज बुक करेगा ना। तो अभी अगर उसके पास पहुंची ही नहीं है लेकिन स्टॉक इन ट्रांजिट में है तो उसकी भी आपको स्टॉक इन ट्रांजिट की एंट्री डालना पड़ेगी, अदरवाइज़ उनके जो बैलेंसेस हैं वो रिकनसाइल नहीं होंगे और जब तक वो रिकनसाइल नहीं होते हम उनको कैंसिल नहीं कर सकते। तो ये भी एक, तो देखिए कैश इन ट्रांजिट जो कैश इन ट्रांजिट के बारे में, balances may be unequal due to cash in transit. Cash in that has been paid by one entity but has not been received by the other entity. So the cash in recorded in the receiving company's account. Similarly, goods in transit. मैंने एक्सप्लेन कर दिया ये आपको कि अगर अभी इन ट्रांजिट में कैश हो या गुड्स हो तो उसकी एडजस्टमेंट डालना पड़ेगी। इंटर कंपनी बैलेंसेस के कैंसिल करने के लिए फिर देखें cash in transit debit, accounts receivable credit. उसको जिसने पे कर दिया वो नहीं करेगा, जिसके पास अभी पहुंचा नहीं वो करेगा। इसी तरह जो आपकी इन्वेंटरी उसका भी यही हिसाब। अब देखिए इसमें A limited eighty percent holding in B limited sold a machine costing five hundred thousand to B limited for rupees six hundred thousand, यानी आपने पाँच लाख रुपए का एसेट छः लाख में बेच दिया, तो आपने एक लाख रुपए का प्रॉफिट बनाया। अब चूँकि ग्रुप एक है तो आप ये प्रॉफिट नहीं रिकॉर्ड कर सकते, ये रिकॉर्ड में नहीं आएगा। तो देखें एडजस्टमेंट क्या होगी कि वो जो उसने प्रॉफिट लिया ना एक लाख, उसको आपको रिवर्स करना पड़ेगा, यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे और मशीनरी के अकाउंट को क्रेडिट करेंगे।
अब जब ये एंट्री आप डाल देंगे तो ऑब्वियसली उसके पास मशीनरी की फिगर जो है वो छः लाख की बजाय पाँच लाख पर आ गई, लेकिन उसने तो अपने अकाउंट्स में उसको छः लाख पर रिकॉर्ड किया हुआ है, तो वो डेप्रिसिएशन भी छः लाख के हिसाब से कैलकुलेट करेगा, तो वो बनती है साठ हज़ार। दस साल की लाइफ है तो एक साल की बनेगी साठ हज़ार, लेकिन बननी एक्चुअली ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से होनी चाहिए थी पाँच लाख पर, विच इज़ फिफ्टी थाउजेंड। सो जो डिफरेंस है दस हज़ार का, उसकी एडजस्टमेंट आपको डालनी पड़ेगी। क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन को डेबिट करना पड़ेगा और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब आपने डेप्रिसिएशन एक्सपेंस को डेबिट किया है तो आपने अपना प्रॉफिट साठ हज़ार से कम किया, जबकि पचास से कम करना चाहिए था, तो जो कम दस हज़ार एक्स्ट्रा किया है वो रिवर्स करेंगे, तो ये भी एंट्री आपको करना पड़ेगा। Now inter company borrowings, ये भी एक बहुत बड़ी एक इशू है कि हम नॉर्मली कंपनी ख़रीदते हैं जो कमज़ोर होती हैं ताकि उनको सपोर्ट करके प्रॉफिट बनाया जाए। मैनेजमेंट जो है ना ये देखती है कि अगर हम इस कंपनी को बाय कर लेते हैं, ये हमारा रिसोर्स सप्लाई करता है, हमें रॉ मटेरियल सप्लाई करता है, और उसको फिर वो फंडिंग भी करते हैं, उसको वो हेल्प आउट करते हैं, उनको पैसे भी दे देते हैं, उधार भी दे देते हैं। तो देखिए इंटर कंपनी बोरोइंग में क्या होगा। On first of January 2020 holding company A lends 100, मैंने फिगर छोटी रखी है समझाने के लिए, hundred thousand at ten percent for two years. उन्होंने कहा जी हम एक लाख रुपये आपको दो साल के लिए देते हैं, आप इस्तेमाल करें, चलाएं बिजनेस को, क्योंकि कंट्रोल तो आपका ही होगा, पॉलिसी मेकिंग आप करेंगे, लेकिन वहाँ बैठे हुए कोई और लोग हैं जिनको आप सपोर्ट कर रहे हैं। Holding company received advance to holding company recorded advance to the subsidiary B limited and subsidiary recorded loan from holding company A. यानी एक ने आपने एडवांस कह लें एसेट्स बुक किया, एक ने लाइबिलिटी बुक की। अब क्वेश्चन इसमें यह है कि at the end of A limited record bank debit ten thousand, वो जो इंटरेस्ट की फिगर हो रही है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा एक और बात, वो जो बोरोइंग की हुई है ना, एक की लाइबिलिटी एक एसेट, वो भी कैंसिल होगा। और ये जो इसमें इंटरेस्ट की बात हो रही है, ये adjustment profit and loss account के पॉइंट ऑफ व्यू से है। Debit interest expense and credit interest income, यानी एक कंपनी जो है जिसने लोन दिया है वो अपनी इनकम रिपोर्ट करेगी, इंटरेस्ट इनकम, और जिसने लोन लिया है वो आपका एक्सपेंस रिकॉर्ड करेगी। अब ये भी जो है इसको भी हमें रिवर्स करना पड़ेगा, क्योंकि आपस में अगर कोई रिसीट पेमेंट हो रही है तो वो कम ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से रिसीट पेमेंट ऐसा सच नहीं बनती। टेक्निकली ये भी होता है समटाइम कि एक कंपनी जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही होती है दूसरी कंपनी को और वो चार्ज कर रही होती है, तो वो सर्विसेज चार्ज जो कर रही है वो अपनी इनकम दिखा रही है और जो पे कर रहा है उन सर्विसेज को वो अपनी एक्सपेंस दिखा रहा है, इसको भी कैंसिल करना पड़ेगा। ग्रुप के दरमियान जो भी ट्रांजैक्शन है उसको समहाउ आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो देखिए इसमें क्या है कि आप लोन और एडवांस दोनों को कैंसिल करेंगे और इंटरेस्ट को भी कैंसिल करेंगे, यानी रिसीवेबल इंटरेस्ट और पेएबल इंटरेस्ट दोनों को कैंसिल करेंगे। अच्छा, subsidiary identify net asset should be adjusted to fair value in the group financial statement before goodwill is calculated. ये बात मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ पहले भी कि आपने तमाम नेट एसेट्स जो हैं वो प्रॉपर्टी है, इक्विपमेंट है, जो भी है, उस सब को जो है ना अपडेट करना है, उसकी फेयर वैल्यू वर्कआउट करनी है। क्योंकि फेयर वैल्यू देखना आप चीज़ ख़रीदने जा रहे हैं तो जो प्राइस आप पे करें मेक श्योर कि you are paying the right price, इसलिए हमें उनकी फेयर वैल्यू जो है ना एडजस्ट करना पड़ती है, वो इन्वेंट्री हो या प्लांट एंड इक्विपमेंट हो। और इसमें जो कंटिंजेंट लाइबिलिटीज़ की बात है, ये भी है कि अगर कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी है तो उसको भी कंसीडर करना पड़ा है। कंटिंजेंट लाइबिलिटी होती है कि हैपनिंग के वक्त ऐसा कोई बाद में कोई हैपनिंग हो जाए और हमें देना पड़ जाए कोई पैसा, तो उसको भी हमें कंसीडर करना पड़ता है। Adjust for fair value at acquisition and at the reporting date even though the contingent liability is not recognized in the individual accounts of the subsidiary. ये नोट करें एक पॉइंट कि जो कंटिंजेंट लाइबिलिटी होती है वो बैलेंस शीट में एज सच नहीं दिखाई जाती, लेकिन नोट्स टू दी अकाउंट्स में मेंशन करना पड़ता है कि ये एक केस पेंडिंग है जिसकी आउटकम का पता चलेगा जब केस डिसाइड होगा, और अगर केस हमारे अगेंस्ट डिसाइड हो जाता है तो हमें इतनी लाइबिलिटी पे करनी पड़ेगी। इसी तरह कंटिजेंट एसेट्स भी होता है। तो इसी तरह ये जो कंटिजेंसी है इसको भी हमें कंसीडर कर लेना चाहिए डिपेंडिंग अपॉन कि केस क्या स्टेटस क्या है। अगर तो केस जो है वो आपके हक में जा रहा है तो फिर आपको उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर लग रहा है कि केस हम हार जाएंगे तो फिर उस लाइबिलिटी को भी आपको रिकॉर्ड में लाना पड़ेगा। Thank you very much.